ओम शांति, आप सबको स्वागत है आपके YouTube channel seek the soul the truth lies within में। और आज का दिन इतना ठंडा है कि बाहर हिमपात कहें या स्नोफॉल कहें, वो हो रहा है। तो आज मैंने अपना वेन्यू चेंज कर लिया है। परमात्मा कहते हैं कहीं पे भी बैठो, लेकिन मेरी याद में रह करके सेवा करो। तो आज लाइब्रेरी रूम से, सिटिंग रूम से आज बेडरूम में आ गए हैं, थोड़ा सा कंफर्ट जोन में आ गए हैं। तो देखें आज परमपिता परमात्मा चौथे दिन में हमें कहते हैं आज के ईश्वर वरदान में। बाबा कहते हैं देह अहंकार, देह का जो अहंकार है वह अभिमान के सूक्ष्म अंश का भी त्याग करने वाले, आकारी सो निराकारी भवा। मतलब क्या है कि देह का अहंकार इतना सूक्ष्म है कि हमें पता भी नहीं चलता कि हमारे अंदर अहंकार है कि नहीं है, है ना। तो वो बहुत ही सूक्ष्म है, उसका भी त्याग करने के लिए कह रहे हैं परमात्मा। तो देखें परमात्मा कहना क्या चाहते हैं, कौन सा ये त्याग चाहते हैं परमात्मा। विस्तार में चलते हैं। कईयों का मोटे रूप से देह के अहंकार में लगाव वह अभिमान नहीं है। मोटे रूप से क्या है, हमें सबको ज्ञान मिल चुका है ब्रह्मा कुमारी इसमें, और आपने भी कई वरदानों में सुना है कि आप एक आत्मा है, आप यहाँ बैठ करके सारे शरीर को कंट्रोल कर रहे होते हैं, तो आप ये शरीर नहीं है। तो एक अभिमान तो चला गया कि मैं फलाना हूँ, मैंने ये ये चीज़ें अपने जीवन में प्राप्ति करी है, ये धन दौलत संपत्ति पोस्ट पोजीशन, ये सारी चीज़ों का अभिमान तो थोड़ा थोड़ा कम हो ही गया है। लेकिन देह के संबंध से अपने संस्कार विशेष हैं। देह के संबंध से मैं तो आत्मा हूं, लेकिन मेरे अंदर ये संस्कार विशेष हैं, मेरी आदतें हैं। मैं कभी किसी के बारे में चुगली नहीं करता हूँ, कभी इधर उधर की बातें नहीं करता हूँ आत्मा में, है ना। करता हूँ करती हूँ एक ही बात हो जाती है, आत्मा का कोई जेंडर नहीं होता है। तो जब हम ये कहते हैं कि मेरी तो ये आदत नहीं है, उनकी आदत होगी, तो मेरे ये संस्कार तो अच्छे हैं, मैं तो किसी के अंदर बुराई नहीं देखता हूँ, वो देखते हैं मेरे अंदर बुराइयाँ, ये भी तो गलत हो गया ना। बुद्धि विशेष है, है ना, मेरे को समझ बहुत जल्दी आती है, स्पिरिचुअल नॉलेज में मैं फास्ट हूँ, ये सारी चीज़ें सोचना, बुद्धि मेरी विशेष है। अरे इतनी छोटी सी बात नहीं समझ आई, अरे इतना आसान तो है, अरे ये तो किसी को भी समझ आ जाए, ये कहना। गुण विशेष है मेरे, है ना। जैसे यहाँ पर ये यूट्यूब में बैठ करके बातें करना, ऐसे मैं कर सकता हूँ, बाकी तो कोई कर नहीं सकता, ये सोच लेना, इसका भी अभिमान आ जाना, मेरे अंदर गुण है विशेष, एक्सप्लेनेशन करने के गुण है मेरे अंदर और उससे बेटर हूँ मैं, ये सोच लेना। अगर ये आपके अंदर है तो परमात्मा कहते हैं ये भी आपके अंदर क्या है, अभिमान है। कलाएं विशेष है मेरे अंदर, है ना, एंटरटेनमेंट की कला हो, नाचने गाने की कला हो, किसी को खुश रखने की भी कला हो, या लीडरशिप की भी कला हो किसी के अंदर, है ना, तो ये भी चीज़ें हो गई।
कोई शक्ति विशेष है, टॉलरेट करने की शक्ति है, सहन करने की शक्ति है, समाने की शक्ति है। अच्छा इतनी छोटी सी बात आप समा नहीं पाए, अरे मेरे को तो याद भी नहीं है ये सारी बातें, छोड़ो ना आप भी। ये भी क्या हो गया? एक अभिमान हो गया। उसका अभिमान अर्थात अहंकार, नशा, रोब। तो हमें पता नहीं चलता कि हमारे अंदर अभिमान है। परमात्मा कहते हैं इन सारी चीजों का क्या क्या संस्कार विशेष है मेरे अंदर, मैंने संभाल लिया सब चीजों को, मेरे को पता था। बुद्धि विशेष है, बाकी समझ नहीं पाया, मैं समझ लिया। फिर गुण विशेष हैं, देखो सबको मैं संभाल करके सबको मैं लेकर के आगे बढ़ता हूँ या बढ़ती हूँ, है ना। कलाएं विशेष है मेरे अंदर, सब मेरी बात ही मानते हैं, सब मेरी वाह वाह करते हैं क्योंकि मेरे अंदर और उससे बेटर कलाएं हैं। या कोई शक्ति विशेष है, उसका अभिमान अर्थात इसका अहंकार या इन चीजों का नशा या रोब हो। रोब में क्या होता है, हम औरों को बताते हैं, देखा मैंने करके दिखा दिया, वो तो वहीं के वहीं रह गए। ये भी एक अहंकार की गुप्त सूक्ष्म निशानियां हैं, परमात्मा कहते हैं। ये सूक्ष्म देह अभिमान है। तो ये अभिमान कभी भी आकारी फरिश्ता मतलब हल्कापन, हमारे अंदर कभी हल्कापन नहीं लाने देगा, क्योंकि हम इसी बंधन में फंसते जाएंगे, अपने ही चक्रव्यूह में फंसते जाएंगे। तो ये अभिमान कभी भी आकारी फरिश्ता व निराकारी बनने नहीं देगा। निराकारी मतलब कि सोल कॉन्शियस बनने नहीं देगा। हमें अभी भी क्या चाहिए? अभी अभी मान चाहिए। तो अभिमान को आप संधि विच्छेद कर दें, अभी अभी जिसको मान चाहिए, है ना। रोब मतलब क्या हो, देखा मैंने करके दिखा दिया, अरे इतनी छोटी सी बात थी, है ना, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, मैंने तो बहुत पहले भी किया हुआ है, अरे मेरे लिए तो कोई, ये तो दाएं हाथ का खेल है मेरे लिए। ये सारी चीज़ें, ये रोब, ये नशा परमात्मा कहते हैं, ये भी आपको हल्का नहीं होने देता मन से, और आप फिर बंधनों में फंस जाते हैं। हम जितना बोलेंगे अपने बारे में, बड़ा बड़ा बोलेंगे, लोग और फंसाएंगे, और ज़्यादा काम मिलेगा, और ज़्यादा उलझने आएंगी जीवन में। तो परमात्मा कहते हैं वह निराकारी बनने नहीं देगा, इसलिए इसके अंश मात्र का भी त्याग करो तो सहज ही आकारी सो निराकारी बन सकेंगे। तो क्या बन सकेंगे? निराकारी। परमात्मा चाहते हैं हम क्या बने? निराकारी, निरअहंकारी, जिसके अंदर अहंकार नहीं है, और निर्विकारी। विकारों में तो एक्चुअली पांच विकार आ ही जाते हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार। तो ये निरअहंकारी क्यों? क्योंकि अहंकार ही क्या है? पतन की जड़ है। चाहे वो आध्यात्मिक ज्ञान का अहंकार क्यों ना आ जाए, लेकिन उसका ज्ञान का अहंकार भी पतन की जड़ है। तो ये परमात्मा हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और आप अपने जीवन काल में भी अगर आप कोई कार्य करते हैं, कहीं जॉब करते हैं, कहीं बिजनेस करते हैं, तो उसमें भी, या किसी रिश्तों में हैं, या किसी एनजीओ में काम करते हैं, संस्था में काम करते हैं, तो ये सारी चीज़ों का ध्यान देंगे तो आप भी हल्के होकर के हर कार्य कर पाएंगे। तो इसी के साथ में आज के ये ईश्वरीय वरदान आपको ओम शांति।